हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel. देखिए डोल का झूला वाला मैंने झूमर बनाया है, कैसे बनाया है अगर आप वो सीखना चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो ये तीसरा पार्ट मैं अपलोड कर रही हूँ। फ़र्स्ट पार्ट में मैंने डोल का जो झूला है वो कैसे बनाया वो बताया है और सेकंड पार्ट में मैंने डोल का फ्रॉक कैसे बनाया वो बताया है और इस वीडियो में हमें डोल की कैप बनानी है। तो सबसे पहले हमें ग्रीन कलर का हुलन लेना है। सबसे पहले हमें मैजिक रिंग बनानी है और एक नोट टाई कर लेनी है। नेक्स्ट यहाँ पर हमें तीन चेन बनानी है। जो हमने तीन चेन बनाई है उसे हमें फ़र्स्ट डबल क्रोशिया काउंट करना है और नेक्स्ट हमें पूरी मैजिक रिंग के ऊपर टोटल पंद्रह डबल क्रोशिया बना लेने हैं और हमारा पंद्रह डबल क्रोशिया बन के रेडी हो गए हैं। अब हमें दोनों आपस, दोनों को आपस में अच्छे से ज्वाइंट करके राउंड शेप देना है। जो हमने फर्स्ट तीन चेन बनाई थी वहाँ पर हमें इसको ज्वाइंट कर देना है और नेक्स्ट हमें यहाँ पर तीन चेन बना लेनी है। मैजिक रिंग वाला थ्रेड अच्छे से खींच कर राउंड को टाइट कर देना है और यहाँ पर हमें तीन चेन बना लेनी है। One, two and three. Next हमें हर एक के ऊपर दो बार डबल क्रोशिया बना लेना है। सेकंड राउंड में हमें जो हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाए हैं वो हर एक के ऊपर दो बार डबल क्रोशिया बनाते जाना है। इसी तरह से हमें सेकंड वाला राउंड भी पूरा कंप्लीट करना है। हर एक के ऊपर दो बार डबल क्रोशिया बना लेना है और हमारा जो राउंड है वो बन के कंप्लीट हो गया है और राउंड को हमें अच्छे से ज्वाइंट कर देना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर तीन चेन बना लेनी है। देखिए इसका फाइनल लुक इस तरह से आ रहा है। वन, टू एंड थ्री। तीसरे राउंड में हमें तीन चेन बना लेनी है और सेम प्रोसेस करना है। हर एक के ऊपर दो बार डबल क्रोशिया बना लेना है। जैसे हमने सेकंड राउंड बनाया है सेम वैसे ही हमें तीसरा राउंड भी बना लेना है और हमारा जो राउंड है वो बन के कंप्लीट हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा फ्रेंड। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और हमारा जो तीसरा राउंड है बन के रेडी हो गया है। अब हमें दोनों को आपस में ज्वाइन करके राउंड शेप देना है। जहाँ पर हमने तीन चेन बनाई थी वहाँ पर हमें ज्वाइंट कर देना है और इस तरह से उसका लुक आएगा। नेक्स्ट हमें तीन चेन बना लेनी है और देखिए यहाँ पर जो दो थ्रेड दिखेंगे उसमें से फर्स्ट वाले को हमें स्किप करना है और सेकंड वाले में हमें डबल क्रोशिया बना लेना है। जो फोर्थ वाला राउंड है हर एक के ऊपर दो बार डबल क्रोशिया नहीं लेना है, वन वन डबल क्रोशिया बनाते जाना है। ऐसे ही हमें सेम दो राउंड बनाने हैं। हमारा चौथा वाला राउंड कंप्लीट हो गया है और ये फाइव राउंड स्टार्ट हो रहा है। देखिए जो पांचवा राउंड है उसमें भी हमें ऐसे ही वन वन डबल क्रोशिया बना लेना है और हमारे जो हमने टर्न किया है केप का शेप दिया है वो दो राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। ग्रीन थ्रेड को हमें अच्छे से कट कर देना है यहाँ पर और सेकंड कलर लेना है। सेकंड कलर में यहाँ पर ऑफ़ वाइट कलर का यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले हमें नोट लगानी है और अच्छे से थ्रेड को हमें कैप में ज्वाइंट कर देना है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर हमने जो लास्ट वाला राउंड बनाया था उसमें दो थ्रेड में से हमें फ़र्स्ट वाले थ्रेड में लेना है और यहाँ पर दो बार सिंगल क्रोशिया बना लेना है। इस तरह से पूरे राउंड में सेम प्रोसेस करना है। देखिए हर एक डबल क्रोशिया के ऊपर दो बार सिंगल क्रोशिया बनाना है। जो हमने दो थ्रेड होते हैं उसमें से हमें एक ही थ्रेड में बनाना है और हमारा जो वाला राउंड है वो बन के कम्प्लीट हो गया है और इसको हमें अच्छे से जॉइंट कर देना है और इससे हमारी जिग जैग डिज़ाइन बन जाएगी। हमें सेकंड राउंड भी वाइट कलर से बनाना है। देखिए हमारा ऑफ़ वाइट कलर का फ़र्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया है। सेकंड राउंड स्टार्ट करना है तो सेकंड राउंड में हमें सेम प्रोसेस करनी है। हर एक सिंगल क्रोशिया के ऊपर दो बार सिंगल क्रोशिया लेना है और हमें फ़र्स्ट जो दो थ्रेड होते हैं उसमें से फ़र्स्ट थ्रेड में ही हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है और हर एक के ऊपर दो बार बनाना है। इस तरह से हमारा पूरा जिग जैग डिज़ाइन बन जाएगा और हमारा कैप बन के रेडी हो जाएगा। और ये देखिए यहाँ पर हमारा राउंड सेकंड वाला भी कंप्लीट हो गया है। उसको हमें जो फ़र्स्ट सिंगल क्रोशिया बनाया था वहाँ पर ज्वाइंट कर देना है और थ्रेड को कट कर देना है। और ये है कैप का फाइनल लुक। और हम देखिए डोल को पहना कर मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से इसका लुक आ रहा है। और देखिए मैंने डोल को पहना लिया है, कुछ इस तरह से इसका लुक आ रहा है। I hope कि आपको अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू एंड यूनिक डिज़ाइन के साथ। Thank you for.